हेलो फ्रेंड्स लाव टिप्स यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दुस्तो मैंने एक वीडियो डाला था बी एफ को पुकारने के दस बेस्ट क्यूट नाम उसमें आपने डेल सारा प्यार दिया बहुत ही अच्छा उसमें रिस्पॉंस दिया उसमें कई कमेंट आए कि और ऐसे नाम बताईया जिसके बदौलत हम अपने बॉइफ्रेंड को क्यूट नेम से या तो फिर निकनेम से बुला पाए तो दुस्तो आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसे आट से नो निकनेम बताने वाला जिसके बदौलत आप अपने बॉइफ्रेंड को प्यारी प्यारे नाम से बुला सकते हो अपने प्यार का इजहार कर सकते हो और सामने वाले बॉइफ्रेंड को एक अच्छी फिलिंग दे सकते हो तो चलिए दूस्तो देख लेते हैं वो कौन से अच्छे अच्छे नाम हो सकते है जिसके बदल अपने BF को एक अच्छी फिलिंग दी जाए उसमें सबसे पहला जो नेम है वो है चैंप अगर आपका boyfriend अच्छा प्लेयर है कोई एक particular फिल्ड में तो उसे champion यानि की champ short name से बुला सकते हैं उन्हें ऐसा बता सकते हैं कि तुम इस फिल्ड के अच्छे खिला जी हो समझ लीजे कि वो cricket में बहुत ही अच्छा प्लेयर है तो आप ऐसा कह सकते हो कि यू आर champ in cricket यानि की champ के nickname से आप बुला सकते हो नमबर दो पे जो नेम है वो है buddy अगर आपका boyfriend बहुत ही अच्छा आपका friend है उसके बाद आपका boyfriend बना है तो आप buddy कह सकते हो वो बहुत ही अच्छा नाम लगता है और ऐसा बोलने से उनको एक cool feeling भी आती है नमबर तीन पे जो नाम है वो है charmer अगर आपका boyfriend charming है यानि की cute देखता है बहुत ही उनको देखकर आपको एक अच्छी feeling आती है तो आप उन्हें charmer कह सकते है और उनको एक अच्छी feeling दे सकते है नमर चार पे जो नेम है वो है क्यूटी यानि कि आपका boyfriend cute दिखता हो दिखने में बहुत ही अच्छा हो यानि कि handsome नहीं लेकिन cute दिखना जैसे कि अमीर खान है वो cute दिखता है तो दोस्तों ऐसे ही आपका boyfriend cute दिखता है तो आप cutie कहकर उनकी cuteness की तारिफ कर सकते है नमर पांच पे जो नाम है वो है hot यानि कि अगर आपका boyfriend very very hot है दोस्तो hot यानि कि अच्छी खासी body हो दिखने में काफी hot दिखता हो जिसे आपको देखकर उनको एक sexy वाली feeling आ जाती है hot वाली feeling आ जाती है तो आप उने होटी कहकर उनकी जो hotness है उसकी तारिफ कर सकते है उनको अच्छी feeling दे सकते है नमर छे पे जो नाम है वो है kiddo यानि कि अगर आपका boyfriend बच्चे जैसा हो आपका boyfriend ऐसी बचकानी हरकत ही करता हो आपके साथ kiddy तरीके से आपके साथ पेस आता हो तो आप उने kiddo कहकर उनकी जो बच्चे जैसी हरकत है उनकी तारिफ कर सकते हो उन्हें दिखा सकते हो कि आप बड़े तो हो गए हो लेकिन अभी भी बच्चे जैसे हो तो kiddo कहके उनको एक अच्छे nickname से बुला सकते है नबर साथ पे जो नाम है वो है lover boy अगर आपका boyfriend बहुत ही ज्यादा flirty है आपके साथ flirt करता रहता है हर बार प्यार का इजहार आपसे करता रहता है प्यार जताता रहता है आस पास कितने भी बैठे हो खड़े हो उसे कोई फरक नहीं बढ़ता तो आप उसे प्यार से lover boy कह सकते हो जैसे की तारक मैदा में सोडी है वैसे ही अगर आपका boyfriend है तो आप उने lover boy कहकर उनके जो प्यार करने का तरिक है उसकी तारिफ कर सकते हो नबर आठ पे जो नाम है वो है monkey हाँ दोस्तो monkey का मतलब है बंदर लेकिन आपका boyfriend बंदर की तरह every time उचल कुद करता हो हर बात पे इदर से उदर हो जाता हो हर बात पे यहां से वहां वो busy रहता हो बहुत ही ज़्यादा काम करता हो तो उन्हें monkey कह सकते हैं उन्हें प्यार से बंदर कहके ऐसा दिखा सकते हैं कि आप हर वक्त यहां से यहां उचल कुद करते हो और आखरी और नमबर नौ पे जो नाम है वो है playboy आपका boyfriend थोड़ा funky style वाला हो girls के बीच ज़्यादा उन्हें रहना पसंद हो उनके आसपास भी ज़्यादा लड़किया रहती हो तो उन्हें playboy कह सकते हो तो playboy ऐसा common और evergreen नाम है जिससे सामने वाले जो लड़के हैं उसे cool feeling आती है उनको बहुत ही अच्छा लगता है तो आप अपने boyfriend को playboy कहकर उन्हें यह जता सकते हो कि वो funky style वाले है वो cool attitude वाले है तो दोस्तो यह 9 ऐसे नाम है जो अगर आपने boyfriend को बुला दिया इस नाम से nickname से तो उनको बहुत ही अच्छी feeling आएगी यह nickname है BF के लिए आप कौन से नाम से अपने boyfriend को बुला थे मुझे comment करके बताए दोस्तो वीडियो के starting में जो बताया था दस और ऐसे नाम जो मैंने पिछले वीडियो में डाले थे वो end screen में जाकर आप देख सकते है तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तो फ्रेंड वीडियो को देख रहे है सारे GABF राजा मजनू लेला जो भी हो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए कोई सवाल या सुजा हो तो मुझे comment करके बताए thank you दोस्तो know better live better